हेलो एवरीवन तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि आज तक में कंपटीशन होने वाला था और लियोन का मैच वो ब्रदर लियांग के साथ रखा जाता है, जो कि वाकई में बहुत ज़्यादा पावरफुल थे। दूसरी तरफ़ लियोन को आने में काफ़ी ज़्यादा देरी भी लग रही थी और वहाँ पर वो स्टिक जल भी चुकी थी। तो इसके बाद मास्टर अनाउंस करने जा ही रहे थे कि मैच अब ब्रदर लियांग जीत चुका है। अब तभी वहाँ पर लियोन आकर उनसे कहता है कि मुझे माफ़ करना कि मैं थोड़ा लेट हो गया। तो जिस पर सबके सब लोग उसे देखने लगते हैं, उसी तरफ़ स्टूडेंट कहते हैं कि वाकई में से याद आ गया कि आज इसका कंपटीशन भी है। तो उसी तरफ़ लियोन मास्टर को ग्रीट करता है और उनसे माफ़ी भी माँगता है लेट आने के लिए। तो जिस पर मास्टर उससे कहते हैं कि लेट तो तुम आए हो तो रूल्स के अकॉर्डिंग पहले के तीन बार लियांग करेगा और तब जाकर तुम उसके ऊपर टैग कर सकते हो। तो क्या तुम तैयार हो? तो जिस पर लियोन कहता है कि क्यों नहीं? अब जिस पर लियांग कहता है कि उससे जानते भी हो कि आज तुमने मुझे कितना ज़्यादा वेट कराया, लेकिन तुम्हें देखकर लगता है कि तुम बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो और तुम्हारे लिए यही अच्छा रहता कि तुम वहीं रुक जाते। कम से कम मैच के दौरान तुम्हारी कोई बेइज्जती तो नहीं होती, लेकिन अब भी तुम्हारे पास टाइम है। अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें ना मारूँ तो तुम चुपचाप से माफ़ी मांग लो, क्योंकि मैं बेफालतू में किसी को भी इंजर्ड नहीं करना चाहता हूँ। अब जिस पर लियोन उससे कहता है कि बोलकर कुछ भी नहीं होता, अगर तुम्हें मैच जीतना है तो तुम्हें फाइट तो करनी ही होगी, चाहे तुम कुछ भी बोलो। अब जिस पर लड़का उससे कहता है कि ठीक है, लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे, इसलिए मरने के लिए अब तैयार हो जाओ। और इसके बाद उन दोनों के बीच में मुकाबला शुरू होता है, जहाँ पर ब्रदर लियांग अपनी स्वॉर्ड के साथ लियोन के ऊपर अटैक करने लगता है और लियोन बड़ी आसानी से उसके हर वार से बच रहा होता है। यहाँ वो उसके पहले अटैक को बड़ी आसानी से डॉज कर लेता है। तो ये देख कर वो कहता है कि चालाक तो तुम हो, बट कोई नहीं, मैं भी देखता हूँ कि इस वाले अटैक से तुम कैसे बचते हो। और जैसे ही वो अपनी स्वॉर्ड से उसके ऊपर अटैक करता है तो लियोन उसको भी डॉज कर लेता है और बड़ी आसानी से बच जाता है। तो ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और सोचने लगता है कि वाकई में ये मेरे वार से कैसे बच गया। और इसके बाद वो अपनी स्वॉर्ड से एक और अटैक लियोन के ऊपर करता है, तो जिस पर लियोन उससे भी अपने आप को बचा लेता है। और इसके बाद वो अपनी फिस्ट को निकाल कर उसको एक जोरदार मुक्का मारता है, तो जिस पर वो मैदान से दूर जाकर गिरता है। तो ये देखकर मास्टर लियोन को विजेता घोषित कर देते हैं, क्योंकि लियोन ने ब्रदर लियांग को मैदान से नीचे गिरा दिया था। और दूसरी तरफ़ लोग अब लियोन के बारे में बातें करने लगते हैं। दूसरी तरफ़ लियोन ब्रदर लियांग के पास आता है और कहता है कि अब क्या तुम कुछ नहीं कहोगे? यहाँ दूसरी तरफ़ वही लोग जिसने कि लियोन के घर बनाने में मदद करी थी, वो आपस में बात कर रहे होते कि वाकई में इसने अपने टाइगर फिस्ट में काफ़ी ज़्यादा कल्टीवेट करके उसे और भी ज़्यादा पावरफुल बना चुका है। वाकई में इसके अंदर कोई ना कोई बात तो है। अब दूसरी तरफ़ मास्टर लियोन का अगला match great martial artist Mao Kui के साथ रखते हैं और इसके बाद वो दोनों के दोनों ही मैदान में आकर खड़े हो जाते हैं। दूसरी तरफ़ बाकी स्टूडेंट आपस में बात कर रहे होते हैं कि माकुई को हराना बहुत ज़्यादा मुश्किल है और आज तक उसे कोई भी नहीं हरा पाया फाइट में। मुझे लगता है कि आज तो लियोन गया। यहाँ दूसरी तरफ़ एल्डर मास्टर यंग मास्टर से कहते हैं कि मुझे लगता है कि इस बार लियोन हार जाएगा ज़रूर। यहाँ दूसरी तरफ़ माकुई लियोन से कहता है कि तुम तो वही स्वार्ड स्लेव हो ना, पर क्या तुम माकुई को नहीं जानते हो? वाकई में तुम मुझसे फाइट करना चाहते हो अभी भी? मैं ब्रदर लियांग की तरह नहीं हूँ जिसे कि तुमने बड़ी आसानी से हरा दिया, क्योंकि मेरे एक ही मुक्के से तुम स्टेडियम से नहीं बल्कि सिटी से ही बाहर चले जाओगे। क्या वाकई में तुम्हें सच में लगता है कि तुम अपनी फिस्ट से मुझे हरा सकते हो? अब जिस पर लियोन उससे कहता है कि हाँ क्यों नहीं, तुम्हें क्या लगता है कि सिर्फ मेरे पास फिस्ट ही है फाइट करने के लिए, मेरे पास अपनी स्वाड भी है। बट ज़रूरी बात यहाँ पर यह है कि मुझे नहीं लगता कि इस मैच के दौरान मुझे उसे यूज़ करने का टाइम मिलेगा भी, और उसकी तो आज ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि तुम्हें तो मैं अपने हाथों से ही हरा दूंगा। तो जिस पर माँ को इससे कहता है कि वाकई में तुम बहुत बोलते हो, और इसके बाद वो अपने आर्मर को पहन लेता है और अपनी पावर्स के साथ लियोन की तरफ बढ़ने लगता है। लियोन उसकी बॉडी को देखकर कहता है कि वाकई में ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग लगता है। दूसरी तरफ एल्डर मास्टर यंग मास्टर से कह रहे होते हैं कि माँ कोई का आयरन आर्मर देखकर लगता है कि वाकई में उससे कोई भी नहीं हरा सकता है, इवन कि वो कुंफू में और भी ज़्यादा बेस्ट है। तो तुम्हें क्या लगता है? अब जिस पर यंग मास्टर कहता है कि आपको लियोन को इतना कमज़ोर नहीं समझना चाहिए क्योंकि मुझे उसके ऊपर पूरा यकीन है कि वो उसे हरा देगा। उस यंग मास्टर का नाम तूफान था। अब दूसरी तरफ एल्डर मास्टर उससे कहते हैं कि तुम अपने मुद्दे के साथ कैसे कह सकते हो कि लियोन इस मैच को जीत जाएगा। अब जिस पर यंग मास्टर यूफान उसे उठाते हैं कि आप जानते नहीं हो उसने स्पिरिट स्टोन के सारे टास्क को कंप्लीट कर दिया, वो भी आउटर डिसाइपल होते हुए भी, और इवन कि उसने हाईली लेवल के बीस्ट को ही नहीं मारा बल्कि उस चोर को भी मारा जिसे मारना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। अब जिस पर वो एल्डर मास्टर कहते हैं कि क्या वाकई में उसने उस चोर को भी मारा। अब जिस पर यंग मास्टर यूफान उससे कहते हैं कि हाँ मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, ये इन्फॉर्मेशन आकर मुझे खुद मिली थी, क्यों ना अब हम मैच को एंजॉय करें। अब जिस पर एल्डर मास्टर कहते हैं कि हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा। यहाँ दूसरी तरफ लियोन भी अपने टाइगर फिस्ट को बाहर निकाल देता है और माँ कोई के साथ फाइट करने लगता है, तो जिस पर माँ कोई उसे बड़ी आसानी से पीछे हटा देता है। यहाँ दूसरी तरफ लियोन के हाथ काफी ज्यादा दर्द हो रहे होते हैं और वो कहता है कि आखिर इसने किस तरह का आर्मर पहना हुआ है, सच में मेरे दोनों हाथ सुन्न पड़ गए। यहाँ दूसरी तरफ माको इससे कहता है कि क्या तुम हार मानना चाहते हो, क्योंकि अभी तो बस ये शुरुआत है। और इसके बाद वो क्लाउड फिस्ट के साथ उसके ऊपर अटैक करने के लिए निकल जाता है। यहाँ लोग उसके क्लाउड फिस्ट की काफी ज्यादा तारीफ भी कर रहे होते हैं। दूसरी तरफ वो दोनों आपस में फाइट कर रहे होते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि माको लियोन के ऊपर भारी पड़ रहा होता है। अब यहाँ पर वो फाइट के दौरान लियोन को एक बार फिर से पीछे धकेल देता है। तो ये देखकर लियोन कहता है कि इसका हर मुक्का काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और इसके बाद वो दोनों एक दूसरे के ऊपर पंच करते हैं, तो जहाँ पर माकोई की पावर की वजह से लियोन स्टेज से गिरते गिरते बचता है। तो ये देखकर लियोन कहता है कि वाकई में मैं इसे कैसे हराऊंगा। अब दूसरी तरफ एल्डर मास्टर यंग मास्टर यूफान से कहते हैं कि क्या तुम्हें अब भी लगता है कि वो जीतेगा, क्योंकि क्लाउड फिस्ट से बच पाना लियोन की बस की बात नहीं है। अब जिस पर यंग मास्टर यूफान सोचने लगता है कि वाकई में लियोन तो माको से काफी ज्यादा कमजोर है और इवन कि उसके स्ट्रेंथ भी। तो जिस पर अब यहाँ पर यंग मास्टर यूफान एल्डर मास्टर से कहता है कि मुझे अब भी पूरा यकीन है कि लियोन उसे हरा देगा। यहाँ दूसरी तरफ लियोन कहता है कि वाकई में अगर मैंने इसके साथ ऐसी ही फाइट करी तो अभी नहीं पर बाद में ज़रूर मेरा हाथ टूट के नीचे गिर जाएगा, क्योंकि इसका आर्मर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए मुझे इसके हर वार से बचना होगा और कुछ भी करके इसके आर्मर को तोड़ना होगा। और इसके बाद वो फाइट के दौरान भी यही करता।
जहाँ वो माँ कोई के सारे वार से अपने आप को बचाने की कोशिश करता है और इवन कि उसके आर्मर को भी तोड़ने की कोशिश करता है। अब जिस पर माँ कोई उससे कहता है कि अफसोस तुम इस चीज़ में कभी सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे क्योंकि मेरे आर्मर को कोई भी नहीं तोड़ पाएगा। और इसके बाद ऊपर वार करता है तो जिस पर लियोन बड़ी आसानी से उसके अटैक से बच जाता है।
ली उनके
अब वो तेज़ी से आकर उसके ऊपर अटैक करने वाला ही था कि तभी माओ कोई अपने पावर से उसे पीछे धकेल देता है। तो जिस पर लियोन इस बार भी स्टेज से नीचे गिरते गिरते बचता है और काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड हो जाता है। तो ये देखकर माँ को इससे कहता है कि अब हारने के लिए तैयार हो जाओ और इसके बाद काफ़ी तेज़ी से उसकी तरफ़ बढ़ने लगता है।
वो
अब जिस पर लियोन उससे कहता है कि ठीक है फिर इतनी बड़ी आसानी से कोई भी मुझे नहीं हरा सकता है, इवन कि तुम भी नहीं। और इसके बाद वो अपनी फिस्ट की पावर्स को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। यहाँ दूसरी तरफ़ माँ कोई भी अपनी क्लाउड फिस्ट तैयार कर लेता है और दोनों के दोनों एक दूसरे के ऊपर वार करते हैं।
को तो
तभी वहाँ पर काफ़ी बड़ा धमाका होता है और वहाँ पर धुआँ धुआँ फैल जाता है। दूसरी तरफ़ माँ कोई स्टेज से नीचे गिर जाता है लियोन की पावर की वजह से। अब लियोन की पावर को देखकर वहाँ के लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान थे क्योंकि उसकी टाइगर फिस्ट अब पीक लेवल में पहुँच चुकी थी। तो ये देखकर यंग मास्टर यूफान काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं। तो ये देखकर एल्डर कहते हैं कि वाकई में इसने तो गेम ही पलट दिया। वाकई में जब अभी इतना ज़्यादा पावरफुल है तो फ्यूचर में जाकर तो हम सोच नहीं सकते कितना ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। वाकई में अगर लियोन आउटर डिसाइपल होकर इतनी अच्छी प्रैक्टिस कर सकता है तो इनर डिसाइपल होकर अपनी पावर्स को और भी ज़्यादा बढ़ा सकता है।
वो
और इसमें तो हमारे सेक्ट की भी काफ़ी ज़्यादा भलाई होगी।
यहाँ
हाँ दूसरी तरफ़ लियोन मास्टर से कहते हैं कि लगता है आप विनर घोषित करना भूल गए। अब जिस पर मास्टर स्टेज में आकर कहते हैं कि हाँ इस बार का विनर ली यून हुआ।
ली
तभी माओ कोई खड़ा होता है और कहता है कि नहीं, इसने चीटिंग करी है। अब उसको देखकर मास्टर कहते हैं कि तुम जानते हो ना, अगर तुम्हारा लगाया इल्ज़ाम झूठ निकला तो वो तुम्हारे लिए बेकार होगा, इसलिए सच से बताओ कि तुम आखिर कहना क्या चाहते हो।
आ
यहाँ दूसरी तरफ़ माँ कोई मास्टर के पास आता है और कहता है कि यही इसने चीटिंग करी है। और इसके बाद वो अपनी चोट को मास्टर को दिखाता है और कहता है कि क्या ये टाइगर फिस्ट की चोट है, नहीं ना? तो जिस पर मास्टर कहते हैं कि ये तो स्वाट के लग रहा है। अब जिस पर वहाँ के स्टूडेंट बातें करने लगते हैं कि वाकई में ली यून ने माँ कोई के ऊपर स्वाट से अटैक करा था।
यहाँ
यहाँ दूसरी तरफ़ माँ कोई ली उनसे कहता है कि मुझे हार जीत से फ़र्क नहीं पड़ता, बट सच से बताओ कि क्या तुमने स्वाट का यूज़ करा था या फिर नहीं, या फिर कोई सा भी हिडन वेपन ज़रूर इसके पास होगा, क्योंकि मुझे तो पहले से ही शक था क्योंकि ये स्वाट से कभी भी नहीं जीत सकता है और तुमने जीतने के लिए इतनी गंदी ट्रिक्स का इस्तेमाल करा। यहाँ दूसरी तरफ़ इन सारी बातों को सूचिया भी सुन रही होती है और दूसरी तरफ़ लोग लियोन के खिलाफ होते हैं और उससे कहते हैं कि वो अपने गुनाह को कबूल करते और सेक्ट से बाहर चले जाए।
और
यहाँ दूसरी तरफ़ लियोन उन लोगों से कहता है कि क्या वाकई में तुम्हें ये लगता है कि मैंने चीटिंग करी है, लेकिन मैं इस बात को नहीं मानूँगा और ना ही अपने गुनाह को कबूल करूँगा जो गुनाह मैंने करा ही नहीं है। और अगर माँ कोई तुम्हें सच में लगता है कि मैंने कोई चीटिंग करी है तो तुम आकर चेक कर सकते हो मुझे।
और यहाँ
यहाँ दूसरी तरफ़ मास्टर उन सारे लोगों को चुप रहने को कहते हैं।
यहाँ
यहाँ वो लोगों से कहते हैं कि अगर लियोन ने वाकई में कोई गलती करी होती तो वो इतनी आसानी से अपने आप को चेक करने के लिए नहीं कहता। तो जिस पर माँ को उससे कहता है कि नहीं, अभी भी मैं बिलीव करता हूँ कि उसने चीटिंग करी है, इसलिए अब लियोन को चेक करने से पहले उससे कहता है कि अगर मुझे कोई हिडन वेपन मिला तो देख लेना मैं क्या करूँगा, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे।
वो कि
तुम्हारी जान को बख्श दूँ तो तुम चुपचाप से मेरे सामने घुटने टेक कर माफ़ी मांग लेना। तो उसकी बातों पर यंग मास्टर यूफान काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होते हैं। दूसरी तरफ एल्डर उससे कहते हैं कि अब देखते हैं कि वो अपनी प्रॉब्लम से कैसे जीतता है। यहाँ दूसरी तरफ लियोन उसके हाथ को अपने से दूर करता है और चेक करने को कहता है। यहाँ वो उसकी पूरी ड्रेस को चेक कर लेता है बट उसे कोई भी वेपन नहीं मिलता है। तभी उसकी नज़र ली उनकी स्टोरेज बैग की तरफ जाती है और उसको देखकर वो कहता है कि उसमें क्या है। अब जिस पर लियोन उसे छुपाने की कोशिश करता है बट उसने देख चुका था। यहाँ दूसरी तरफ लियोन उससे कहता है कि ये मेरा स्टोरेज बैग है, इसके अंदर तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा और अगर तुम इसे देखना चाहते हो तो ठीक है फिर, बट अगर मैं सही निकला तो तुम्हें मेरे सामने घुटने टेकने होंगे और माफ़ी मांगनी होगी। तो जिस पर माको उसकी बातों पे एग्री होता है और इसके बाद लियोन उसे अपना स्टोरेज बैग दे देता है। तो जहाँ पर उसे एक पुरानी तलवार और कुछ सिक्के और एक वही पेंटिंग दिखाई देती है, यानी कि वहाँ पर कोई भी हिडन वेपन नहीं था। तभी उसकी नज़र उस पेंटिंग की तरफ जाती है और वो कहता है कि मुझे मिल गया। और उसके बाद जैसे वो उस पेंटिंग को खोलने की कोशिश करता है तो लियोन उसे मना करती है खोलने से और वो अपने स्वाड को बाहर निकाल देता है। यहाँ दूसरी तरफ माको ही ने उस पेंटिंग को खोल चुका था। एनीवे इसी के साथ ही एपिसोड यहीं पर ही एंड होता है। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तब तक के लिए बाय बाय।